Hanji, मल्टीपल सवाल आ रहे थे कि कार का जो इंटीरियर है उसका एक बार टूर दे दो और इंजन वगैरह का भी बता दो, तो टाइम नहीं लग रहा था भाई कुछ एक दिन से। फाइनली आज हमने समय निकाल लिया है, तो एक थोड़ा बहुत जो ओवरव्यू है कार का वो दे देता हूँ, इंटीरियर जो है वो बता देता हूँ, सीटिंग कैपेसिटी और कंफर्टेबल है या नहीं है, वो सारी चीज़ें आज वाली जो वीडियो है उसमें बता देता हूँ। जो लोग अभी ज्वाइन कर रहे हैं उनको बता दूँ भाई, राहुल नाम है मेरा और कनाडा में रहता हूँ मैं। अभी Canada to India जो road trip है वो कंप्लीट करके वापस आ गया मैं कनाडा। अब दूसरी एक कार ले ली मैंने DEFENDER 130 है। Now I am starting another road trip, जिसमें कि मैं कार को यहाँ से लेके और दुनिया के जो सारे कंट्रीज़ हैं 195 उन कंट्रीज़ को बाय रोड ट्रैवल करूँगा आने वाले एक साल और कुछ महीने में। तो चलो देर ना करते हुए चलते हैं बाहर। चाबी मैंने लिए उठा, हालांकि ठंड बहुत ज़ोर से है, तो बिना देर किए बाहर चलते हैं और कार का थोड़ा सा जो ओवरव्यू है वो मैं आपको देना शुरू करता हूँ। एक तो जैकेट उठानी पड़ेगी क्योंकि बाहर है आज बहुत ज़ोर से ठंड। गैराज साइड से चलते हैं भाई, इधर से नहीं बनेगी बात। चप्पल नहीं है मेरी, चप्पल नहीं मतलब जूते नहीं है मेरे इधर। चलो इधर से चलते हैं। कार आज बाहर ही खड़ी कर रखी है, इतनी ठंड में कोई पूछे बाहर खड़ी क्यों कर रखी है, तो रीज़न है कि भाई अभी मैं बाहर से आया हूँ। चलो उधर वाले कैमरा से दिखाता हूँ। एक तो मैं मेरा गार्बेज जो डे है भाई वो भूल गया दो बार से, तो कूड़ा इकट्ठा हो रहा है घर में, बट चलो कोई नहीं। तो भाई ये है कार, आपकी बार बिल्कुल डिटेल में ही दिखाते हैं आपको। ऐसी है भाई साइड प्रोफाइल, नो डाउट की जो DEFENDER 110 है उससे काफ़ी ज़्यादा लंबी है ये, और इसीलिए ये वाली जो कार है वो मुझे पसंद आ गई। DEFENDER 110 जो है ना वो पीछे आके एकदम से कट हो जाती है यहाँ से, तो ऐसी लगती है जैसे कि पूंछ कटा हुआ जो कुत्ता नहीं होता अपना वो, तो मुझे लगता है लुक जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया आती नहीं उससे। मेरी पर्सनल चॉइस है, वैसे तो आपको पता ही है सबका अलग अलग टेस्ट है। तो भाई ये DEFENDER 130X, और इस वाले मॉडल में जो मैक्सिमम आते थे, जो भी कॉन्फ़िगरेशन हो गया सब कुछ वो ले लिया मैंने। फिर भी देख लेते हैं एक बार थोड़ा। सबसे पहले शुरू करते हैं इंजन से। पहले मैं गराज बंद कर देता हूँ, इससे हो जाना चाहिए। हो, हो गया। तो भाई सबसे पहले बात करते हैं इसके इंजन की। इसमें इनलाइन 6 जो है, कहाँ गया इसका, ये तो मैं खोल भी आज पहली बार रहा हूँ इसको। अरे अच्छा ये रहा, ये भाई इसका इनलाइन 6 सिलेंडर है, टर्बो और सुपरचार्ज्ड दोनों ही है, और साथ में माइल्ड हाइब्रिड भी है। तो इसमें 48 वोल्ट की छोटी सी बैटरी भी है और छोटी सी मोटर भी है इसके ट्रांसमिशन में, जो कि हेल्प करती है इसको हाइब्रिड के तरीके से काम करने में। टोटल मिला के 395 हॉर्स पावर है। इससे पहले मेरे पास जो वेलार थी उसमें वी सिक्स था, अब मुझे नहीं पता इन्होंने बदल क्यों दिया, क्योंकि वी सिक्स है वो भी काफ़ी बढ़िया ही चल रहा था मैक्सिमम। बाकी आज पहली बार खोल रहा हूँ मैं भी, लेने के बाद भी मैंने कभी इंजन जो है वो खोल के नहीं देखा। अगर वैसे पूछो मेरे साथ, मैं कहूँगा साइज़ में भी थोड़ा छोटा ही लग रहा है मुझे, जो पहले वाली कार है मेरी उससे।
चलो इसमें तो इतना ही है भाई, कुछ अलग से नहीं है। नॉर्मल एक अपना जो गैस इंजन है, प्रीमियम जो गैस है उससे चलता है, मतलब जो प्रीमियम पेट्रोल होता है उससे। चलो अब बात करते हैं इसके अंदर की। सबसे पहले मैं साइड प्रोफाइल इधर से दिखा देता हूँ। This is how it looks. देखो लगती तो अच्छी खासी लंबी चौड़ी है, मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि इतना बड़ा व्हीकल जो है वो होगा ये। तो ये वाली जो है वो एट सीटर कॉन्फ़िगरेशन में है। तो एक बार खोल के ना बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो गंदी हो गई थोड़ी, हमारे यहाँ पे वो रखा है, बारिश का मौसम चल रहा है, बर्फ़ का बेसिकली। तो भैया ऐसा है जो इसका साइड प्रोफाइल है, अगर दोनों डोर खोल के बात करें, एक जो जोड़ी सीट है वो पीछे भी है लेन, तो उसकी एंट्री जो है वो इधर से ही है। बाकी ऐसा सा स्टैंड आ रहा है इसका साइड से। रही बात स्पेस की, तो वो मैं थोड़ा पहले बता देता हूँ। छः फुट हाइट है भाई मेरी, और आगे वाली सीट जो है वो मेरी ड्राइविंग जो पोजीशन है उसके हिसाब से एडजस्ट मैंने की हुई है। उसके बावजूद इतनी सारी जो वो है लेग स्पेस, लेग रूम जो है वो मुझे मिल जाता है। फ्लोर जो है वो बिल्कुल फ्लैट है, तो तीन लोग भी अगर बैठते हैं यहाँ पे तो बहुत ही ज़्यादा comfortable, no problem at all. पीछे वाली जो सीट है वो फोल्ड कर रखी है भाई मैंने, बट उसमें भी लगभग लगभग इतना ही आपको जो लेग रूम है वो मिल जाता है। वहीं पे अगर हेडरूम की बात करें तो बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा एम्पल स्पेस है भाई, no issues at all. Seat भी कंफर्टेबल है बिल्कुल, और रिक्लाइन भी हो जाती है थोड़ी बहुत तो, तो आराम से अगर लंबे सफ़र पे सो के भी जाना चाहें तो भी पॉसिबल है। साथ में बीच वाली जो सीट है उसमें आपको अपना जो आर्म रेस्ट है वो मिल जाता है, कप होल्डर भी है उसमें। तो ओवरऑल काफ़ी कंफर्टेबल अगर आप मुझसे पूछें। बहुत ही ज़्यादा बड़ी गाड़ी है, क्योंकि जैसा मैंने बताया जो बिगेस्ट साइज रेंज रोवर आती है अपनी, उससे भी दो इंच फालतू लंबी है, तो जगह के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। इवन जो मून रूफ है इसमें, मतलब जो सन रूफ मून रूफ, वो भी दो दी हुई है, तो इधर पे तो फुल पेनोरमिक हो गई, उसके पीछे वाली जो है वो अलग से दी हुई है, जो पीछे लोग हैं उनके लिए। तो चलो पहले मैं इसके फीचर वगैरह बताता हूँ आपको, उसके बाद फिर आगे जो है उनकी बात करेंगे, वो तो मैं दिखाई दूंगा पीछे जाके। चलो भाई अब जो डिटेल्ड फीचर्स हैं उनकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो बाहर 360 वाला जो कैमरा है वो आपको मिल जाता है इसमें। रही बात अंदर जो डोर में सेंसर की, वो नहीं है, अगर डोर लॉक और अनलॉक करना है तो बटन दबा के ही होता है। पावर एडजस्टेबल जो सीट है वो मिल जाती है, 14 वे हीटेड एंड कूल्ड दोनों ही है इसमें। इससे पहले वाली जो मेरी कार है वेलार, उसमें ये है ट्वेंटी फोर वेज, तो इससे ज़्यादा प्रीमियम है अगर देखा जाए तो वो। अंदर आते हुए ऐसा सा है इसका जो पूरा इंटीरियर है वो। लेदर सीट्स मिल जाती हैं आपको, हीटेड एंड कोल्ड जैसा मैंने बताया। उधर अपना ये ये एक मुझे बड़ा प्रीमियम सा मटेरियल लगा, बहुत ज़्यादा एक रेगेड जो लुक है वो देता है। बाहर अलग से इन्होंने जो नट बोल्ट है वो बिल्कुल खुले में लगाए हुए हैं। प्लस में अगर मटेरियल की बात करें, एक नंबर प्रीमियम वाला जो लेदर है भाई वो लगाया हुआ है हर जगह, चाहे वो डैशबोर्ड की बात हो या जहाँ भी हो। ऊपर सॉफ्ट टच मटेरियल है और साइड में ये जो सारे पैनल हैं वो लेदर वाले हैं।
बिल्कुल ये इंफोटेनमेंट की अगर बात करें तो पीवी प्रो करके आता है भैया इलेवन इंच का, तो इसमें सारा ही बिल्कुल इन्होंने शुरू से लास्ट तक बढ़िया बना दिया। पहले वाले जो इन कंट्रोल है इनका जो मेरे वेलार में है उसमें थोड़ा सा लैग था, थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, बट इस वाले की अगर हम बात करें तो बिल्कुल टिप टॉप बना रखा है ये। तो सबसे पहले इसी की बात कर लेते हैं डिटेल्ड, उससे पहले ये बता देता हूँ मैं, ये बी एम डब्ल्यू का है भाई, बी एम डब्ल्यू की जो कार्स हैं उनमें भी सेम आता है। तो यहाँ बटन है इसमें ट्रिगर टाइप का, वो दबा के ड्राइव हो गया, रिवर्स हो गया। रिवर्स करते ही वो जो कैमरा सिस्टम है वो ऑन हो जाता है। तो यहाँ पे 360 और यहाँ पे आगे पीछे का जो भी आपने करना है। इसमें ये भी है थ्री डी वाला, जिसमें कि मैनुअली आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं किधर का व्यू चाहिए आपको, और ये बिल्कुल लाइव है तो प्रॉपर आपको बता देता है। ऑफ रोड में बड़ी हेल्प करता है। ऑफ रोड पे किया तो ये साथ में एक तो डिफरेंशियल का बता दिया, तो इसमें भाई सेंट्रल डिफरेंशियल भी है और जो अपना रियर डिफरेंशियल लॉक है वो भी है, दोनों इलेक्ट्रॉनिक है, तो आपको करना कुछ भी नहीं पड़ता, ये अपने आप लॉक और अनलॉक होते रहते हैं। आप मैनुअली चाहें तो इनको लॉक कर सकते हैं, वैसे इसकी ज़रूरत आपको है नहीं। टोइंग की अगर बात करें तो भाई उसमें फिर पीछे ये आ जाता है, ये आपको प्रॉपर स्ट्रेट लाइन बताता है आपकी जो कार है वो रिवर्स में कहाँ जा रही है और कहाँ आपका जो हुक है वो होएगा। बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाता है इससे टो करना, खास करके जो ट्रेलर है उसको माउंट करना। कमिंग टू दिस पोर्शन भाई सबसे पहली चीज़ पी दबाते ही अपने आप जो कार है वो पार्क में आ जाती है। एक और फ़नी चीज़ दिखाता हूँ इसमें, तो ड्राइव में डाल के अगर आपने स्पोर्ट्स में डाली हुई है और फिर भी आप पी दबा देते हैं तो जो लीवर है वो अपने आप अपनी जो पोजीशन है उसमें जाके ना और पार्क में लग जाता है। अब आता है भाई मेन जो सबसे पहले इनका जो मेन यहाँ का सिस्टम है, तो ये जो बीच में लाइन लगी हुई है इससे राइट साइड वाले जो सारी चीज़ें हैं वो हैं अपना क्लाइमेट से रिलेटेड। तो ये वाले जो बटन है, ये दोनों साइड वाले बटन जो है वो मल्टी फंक्शन है, दबाएंगे तो सीट की जो हीट है वो ऑन हो जाएगी, लेफ्ट में आप आए तो जो कूलिंग है वो ऑन हो जाएगी। अगर दोबारा बता दें तो यहाँ से आप जो एसी का टेम्परेचर है वो सेट कर सकते हैं। अगर इस वाले बटन को दबा दें तो फिर ये जो बटन है वो चेंज होके और जो इसका टेरेन रिस्पॉन्स सिस्टम है उसके लिए काम करना शुरू कर देता है। तो मड रट, सैंड, साथ में रॉक रोल, तो जो भी इसके मोड हैं उनको आप चेंज कर सकते हैं इसमें। मैं नॉर्मली इसको रखता हूँ ऑटो में, तो कोई झंझट ही नहीं है, अपने आप देखता रहता है। इसके जो टायर हैं उनमें सेंसर लगे हुए हैं, तो वो सेंसर एक सेकंड में 500 बार जो पोजीशन है, जो इसकी हालात हैं उन पे नज़र रखते हैं, उनको मॉनिटर करते हैं। अकॉर्डिंगली जो कार है वो अपना रिस्पॉन्स है उसको एडजस्ट थोड़ा बहुत करती रहती है। अगर इस वाले बटन को इधर हम दबा दें तो ये जो है बटन ये चेंज होके बन जाता है फ़ैन। तो जैसा मैंने बताया बहुत छोटे से में इन्होंने जो मल्टी बटन का जो कॉन्फ़िगरेशन है वो दिया हुआ है, तो भीड़ भाड़ कम रहे यहाँ पे, बहुत ज़्यादा बटन्स ना रहे। ये अपने वही रहेगा एसी वेसी वाले जो हैं, ये हवा की दर पे जाएगी एंड ऑल दैट, तो वही प्रीटी मच जो अपना यूजुअल स्टफ।
इस लाइन से इधर पे आ जाते हैं भाई सारे जो ऑफ रोडिंग से रिलेटेड चीज़ें होती हैं वो। तो इसमें हाइट एडजस्ट, एयर सस्पेंशन है इसमें, तो ऑब्वियस है उसको एडजस्ट आप कर सकते हैं। ये हो गया भाई जो अपना हिल डिसेंट कंट्रोल है वो, ये ऑटो ऑन ऑफ जो है उसको बंद करने का, यहाँ पे हो गया अपना ट्रैक्शन कंट्रोल ऑफ, और ये हो गया लो जो अपना ट्रांसफ़र केस है, जिसमें कि लो जो अपना ट्रांसफ़र केस है उसमें आप इसको करके ना, और जो भी अपने मुश्किल वाले जो हालात हैं उनमें आप चला सकते हैं। वैसे नॉर्मली तो ऑटो में ही रखता हूँ मैं, तो बहुत कम सिचुएशन है जिसमें ये आपको यूज़ करना पड़े। यहाँ की बात करें कि यू एस बी सी का वो दे रखा माउंट भाई यहाँ पे, साथ में एक अपना नॉर्मल यू एस बी बारह वोल्ट का जो सॉकेट है वो दिया हुआ है। इधर पे नीचे दुनिया भर की स्टोरेज है भाई, बहुत ही ज़्यादा स्टोरेज दी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ पे दो कप होल्डर हो गए, और कप होल्डर से जस्ट पीछे यहाँ पे हो गया आपका चार्जर, जो अपना वायरलेस चार्जर है वो। अब बात करते हैं एक सबसे बढ़िया फीचर की, वो है इसका कूलर। तो जो आपका हैंड, जो अपना एल्बो रेस्ट है उसके नीचे इन्होंने दिया हुआ है जो वाटर, मतलब जो अपना कूलर होता है। अभी भी इसमें Land Rover वालों की पानी की बोतल रखी है, बट ये भाई मुझे बहुत बढ़िया प्रीमियम से डिटेलिंग लगी इसमें यहाँ पे, और इसको आप ऑन और ऑफ भी कर सकते हैं यहाँ से, तो लॉन्ग जो राइड है उसमें काफ़ी ज़्यादा काम आएगा। इधर की अब बात करें तो यहाँ पे भाई दुनिया भर की स्टोरेज है इसमें, कहीं भी आप चले जाओ तो ये स्टोरेज वाले जो हैं बिन्स ये बनाए हुए हैं इन्होंने। तो यहाँ पे यू एस बी सी का चार्जर भी दिया हुआ है, तो मेरा जो ड्रोन है वो इधर पड़ा रहता है और यहीं पे वो चार्ज भी होता रहता है। तो ये बढ़िया लगा मुझे नॉर्मल कार से कि इसमें स्टोरेज की काफ़ी सारी जो चीज़ें हैं वो दी हुई हैं। ऊपर इधर आ जाते हैं भाई, ये मैंने मिरर बता ही दिया था आपको, नीचे करो तो ये नॉर्मल मिरर है, ऐसे करो तो इसके टॉप में एक कैमरा लगा हुआ है, उससे ही आपको लाइव जो व्यू है पीछे का वो देता है, तो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल। ऊपर भैया हो गया अपने मून रूफ के जो कंट्रोल्स हैं वो, ये मून रूफ के कंट्रोल हो गए, ये जो शेड है उसके कंट्रोल हो गए। ये थोड़ा सा मेन है, तो अगर आपको रोड साइड असिस्टेंस की ज़रूरत है तो इसको ओपन करो। इसके बाद इस बटन को अगर आप दबाओगे तो ये डायरेक्टली जो कार है वो कॉल करेगी अपना जो रोड साइड असिस्टेंस है उसको। और इसी में अगर आपको नाइन वन वन कॉल करना है इमरजेंसी एस ओ एस, तो इसको दबा के रेड वाला जो बटन है इसको आप दबाओगे तो पहले ही आपको कनेक्ट करेगी अपना जो Land Rover का जो कस्टमर सर्विस होता है ट्वेंटी फोर बाई सेवन बिना कोई होल्ड के वहाँ पे। अगर आपको कोई भी इमरजेंसी, आपका एक्सीडेंट हो गया, आपके एयरबैग खुल गए, तो फिर अगर आप आंसर नहीं करते, कॉल आएगी Land Rover वालों से, तो फिर आपको जो है पुलिस वगैरह हो गया, एम्बुलेंस हो गया, वो आपकी लोकेशन पे भेज देते हैं। बट अगर आपको वैसे चाहिए तो आप इसको दबा के भी उनको बोल सकते हैं पुलिस वगैरह को भेजने के लिए। बस इतना ही है ऊपर तो pretty much it, nothing special. यहाँ पे अपना माइक हो गया जो कॉल है उसके लिए। तो आगे तो बस वही इतना ही है। फिर आ जाते हैं इंफोटेनमेंट पे और जो अपना स्टीयरिंग कॉलम है, व्हील है उसके ऊपर। इधर पे है भाई क्रूज़ कंट्रोल के जो कंट्रोल है अपने वो, तो इसमें अगर बात करें तो वो है एडेप्टिव क्रूज़ कंट्रोल है, ये वाला आप दबाओगे तो ये तो लेन कीप असिस्ट का हो गया, ये क्रूज़ की स्पीड अप एंड का नीचे करने का, ये कैंसिल करने का, सेट पे दबा के ये जो दोनों बटन है इनका काम है जो डिस्टेंस है आगे जाने वाली कार से उसको कम और ज़्यादा करने का। तो प्रीटी मच नॉर्मल आजकल तो होंडा वगैरह सब में ही आता है, कुछ ऐसा अलग से नहीं है इसमें कि यहाँ कोई बहुत स्पेशल कोई फीचर है। ये चार बटन हो गए इसमें, जो बीच वाला है इसको नेविगेट करने के लिए, कॉल उठाने और काटने का, गाने आगे पीछे करने का, और सीरी या फिर जो इसका वॉइस कमांड है उसको यूज़ करने का। प्रीटी मच नॉर्मल। इसमें वो नहीं है, क्या बोलते हैं अपना पेडल शिफ्टर नहीं है, अपनी वेलार में पेडल शिफ्टर भी हैं तो उसमें चलाने का अलग ही मज़ा आता है, नो डाउट। अब आ जाते हैं भाई इस पे, जो सबसे ज़रूरी चीज़ है उस पर। तो भाई ये वाला बिल्कुल ही इन्होंने स्क्रैच से एकदम नया जो सिस्टम है वो बनाया है, इसको पीवी प्रो बोलते हैं ये। तो ये Land Rover वालों ने खुद से डेवलप करवाया है इन कार्स के लिए। तो इसमें नेविगेशन से लेकर और, और सारी जो तामझाम वाली चीज़ें हैं वो सब इसी में आपको मिल जाता है। फॉर एग्जांपल एयर क्वालिटी की अगर बात करें तो ये वाला मैंने पहले भी बताया था, इस वाली कार में आ, कार्स में जो अपना इंडस्ट्री है उसमें वन ऑफ द बेस्ट जो एयर फिल्टर है वो आपको मिलता है। तो ये प्रॉपर आपको दिखाता भी है बाहर जो का आ, अपनी एयर पार्टिकल्स हैं उनमें क्या हिसाब किताब है, क्वालिटी कैसी है, और अंदर जो एयर आ रही है उसकी क्वालिटी कैसी है। इसमें प्योरीफाई, सी ओ टू, I N eyes, पता नहीं क्या क्या दे रखा है इन्होंने। क्लाइमेट यहीं से आप कंट्रोल कर सकते हैं, यहाँ का भी पीछे का भी, पीछे भी इसमें फोर जोन क्लाइमेट कंट्रोल है, तो आगे भी दोनों अपना अपना सेट कर सकते हैं, पीछे भी सेम चीज़ है। इससे आगे अगर इधर जाएँ तो स्लोप असिस्ट है भैया, ये आपको आपकी कार का स्लोप बताता है, लेफ्ट राइट झुकी हुई है कि आगे पीछे झुकी हुई है, तो वो बताता है आपको। साथ में ये डिफरेंशियल का बताता है यहाँ पे, ये दोनों साइड अपने जो सस्पेंशन है उनका बताता है कितना ओपन एंड क्लोज है। और उससे भी ज़रूरी चीज़, अगर कोई टायर स्किड हो रहा है तो यहाँ पे वो दिखाएगा जब वो स्किड करेगा तब ऑरेंज कलर में कि ये वाला जो टायर है वो स्किड हो रहा है। अगर आप इधर उधर स्टीयरिंग घुमाएं तो भी ये दिखाता है यहाँ पे कि आपका जो स्टीयरिंग है वो किधर की साइड में घुमा हुआ है एंड ऑल दैट. तो बहुत ही बारीक जो डिटेलिंग है उसका भी इसमें ध्यान रखा गया है। ऊपर से इसको शायद थोड़ा बहुत चेंज भी कर सकते हैं, कहाँ से कर सकते हैं अपन, अच्छा नहीं वो चेंज तो नहीं कर सकते। ये हो गया भाई वेड सेंसिंग। अपनी पूरी जो इंडस्ट्री है ऑटोमोबाइल्स की उसमें सबसे ज़्यादा मैक्सिमम मेरे हिसाब से वेडिंग के मामले में, मतलब जो खड़ा हुआ पानी है उसमें से अगर निकलना है तो वो यही कार है जो निकल सकती है। स्पेशल बनाई गई है इसमें, जो इसके डोर है उनको भी प्रॉपर एकदम वाटर प्रूफ बनाया है, जिससे कि आई थिंक कि 77 मीटर, मतलब ये हो गया अप्रॉक्सीमेट ढाई पौने तीन फुट, छत्तीस इंच के आसपास आई बिलीव कि इतने पानी में से आप इसको निकाल सकते हो। तो इसके साइड व्यू मिरर है, उसमें सेंसर लगे हुए हैं जो बताएंगे आपको नीचे कि पानी की जो हाइट है वो कितनी है और जो सेफ है उससे नीचे है या नहीं। इससे अगले में जाए तो भाई टेरेन जो इन्फो है वो यहाँ पे मिलती है, कौन कौन से हैं उसमें क्या क्या बेनिफिट है उसका। जैसे अगर वेड वाले में आप जाते हैं तो उसमें क्या करेगी जो व्हीकल है वो कैसे एक्ट करेगा, सस्पेंशन कहाँ पे रहेगा एंड ऑल दैट. तो वो सारे जितने भी टेरेन रिस्पॉन्स हैं इसमें उनकी डिटेल्स यहाँ पे आपको मिल जाती है। वहीं पे अगर आप इस वाले में जाते हैं तो आप कॉन्फ़िगर भी कर सकते हैं इसको खुद से कि स्टीयरिंग का जो रिस्पॉन्स है वो कैसा रहेगा एंड ऑल दैट. अगर आपने गियर्स की बात करनी है, गियर्स को ज़्यादा देर तक होल्ड करना है या टाइम से चेंज कर देना है, वो सारी चीज़ें आपका जो मेन अपना कस्टम प्रोग्राम है उसमें जाके ना और कर सकते हैं। इसके बाद में कंपास भी है भाई बहुत सुंदर सा, ये सारा घूम फिर के यहीं पे आ जाता है। यहाँ पे एल्टीट्यूड भी बताता है जो सी लेवल है उससे भाई।
उसके अलावा क्या है अब इसमें जो नॉर्मल एक एसयूवी में होती हैं वही चीज़ें हैं वही, और कुछ है। ड्राइविंग स्टाइल है, इसमें आपको ये बता देगा कितना क्या हिसाब किताब है, कितना फ्यूल आपका जल रहा है, इकोनॉमी वाइज आपकी जो रेटिंग है वो क्या है एंड ऑल दैट, तो वो सारी चीज़ें इसमें बता देगा ये आपको। ये इसका मेन मेन्यू है भैया, अगर आपने इसमें जाना है तो जो चीज़ें बाहर हैं वही यहाँ पे हैं, बट अगर मेन मेन्यू में आपने जाना है तो सेम हो गया, navigation, account, climate, camera, Apple CarPlay, valet mode. Valet mode में आपको पता ही होगा अगर आप कहीं होटल वगैरह में जाते हैं जहाँ पे वैले पार्किंग करवानी है तो इसमें डाल के ना और कोड डालते हैं आप अपना चार डिजिट का, तो सारा कुछ लॉक हो जाएगा, जिसमें उसमें जो लोग हैं वो नेविगेशन में जाके और आपका घर का एड्रेस है वो ना देख पाएँ। इको डे डेटा हो गया, फोर बाई फोर इन्फॉर्मेशन हो गया, लो ट्रैक्शन लॉन्च हो गया। तो अगर आप इसको स्नो में डालते हैं, स्नो वाले मोड में, तो अपने आप ये जो है उसको रिकमेंड करता है कि अभी ऑन कर लो लो ट्रैक्शन मोड जो है वो। व्हीकल के डायमेंशंस हो गए, एयर क्वालिटी हो गई, ट्रेलर का मैंने पिछली बार भी बता दिया था, इसमें आप बता सकते हो इसको किस टाइप का ट्रेलर है, लेंथ कितनी है एंड ऑल दैट, तो वो इसमें पता चल जाएगा। ड्राइवर असिस्टेंस और भैया अकाउंट्स, तो भाई इसका तो बेसिकली मोटा मोटी देखा जाए तो इतना ही है। कारप्ले जो है वो वायरलेस है, जैसे ही आप फ़ोन यहाँ पे लेके आते हो वायरलेस कारप्ले जुड़ जाता है भैया, और उसके बाद में यू कैन यूज़ इट. बाकी भाई जो केबिन है इसका पूरा, उसका व्यू आ रहा है ऐसा, रुको मैं पॉइंट फाइव में करके दिखाता हूँ आपको। तो भाई ऐसा आता है जो ओवरऑल व्यू है इसके केबिन का, बहुत ही ज़्यादा स्पेशियस, दुनिया भर की जगह है बिल्कुल इसमें, और बहुत ही ज़्यादा सिंपल एंड सॉर्टेड, तो मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं कर रखा ओवरवेलमिंग हो गया एंड ऑल दैट। सामने अगर आप देखें तो आपको वो भी दिख रहा होगा, क्या बोलते हैं अपना हेड्स अप डिस्प्ले। बाकी भाई इसके वेंट जो हैं वो ऊपर यहाँ पे हैं, बिल्कुल प्रीमियम मटेरियल जहाँ भी आप हाथ लगाएं। तो भाई ये पूरी एक एलईडी स्क्रीन है, इसको आप अपने हिसाब से जैसे भी चाहें तो आप बदल सकते हैं इसको। तो अगर इसमें जाएं फॉर एग्जांपल डिस्प्ले लेआउट, तो ये आपको डिफरेंट डिफरेंट जो लेआउट है वो बता देगा। टू डायल हो गया, वन डायल हो गया, फुल मैप हो गया, फुल मीडिया हो गया। और अगर आप इसको चाहें तो ड्राइवर असिस्टेंस भी कर सकते हैं, तो सारे जो मीटर हैं वो गायब हो जाएंगे, सिर्फ लेन कीप असिस्ट आपकी कार और जो ज़रूरी ज़रूरी चीज़ें हैं सिर्फ वो दिखाएगा इसमें, बाकी जो बेफालतू की चीज़ें वो सारी इधर उधर गायब हो जाती हैं। तो इसी में अगर डिस्प्ले लेआउट में हम वापस चल पड़े टू डायल पे, तो फिर इसमें एक और ऑप्शन आपके पास में आ जाता है इन्फो पैनल, मतलब जो सेंटर पैनल है उसमें अब आप क्या दिखाना चाह रहे हैं, तो इसको ऊपर नीचे करके ना आप मल्टीपल जो डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें हैं वो आ सकते हैं इसमें। तो ट्रिप समरी हो गई आपका, जो फोर व्हील इंफॉर्मेशन सेंटर हो गया वो भी आप लेके आ सकते हैं यहाँ पे, या फिर जो ड्राइवर असिस्टेंस है वो आप इसमें लेके आ सकते हैं। तो इसमें इतना ही है, कुछ अलग से ऐसा है नहीं सा भाई, जो नॉर्मल होता है मेरे हिसाब से तो वही है सेम, जो पिछली कार है उसमें भी सेम यही था। यहीं से आप अपना जो हेडसअप डिस्प्ले है सामने आपको दिख ही रहा होगा, तो उसकी भी आप सेटिंग जो है वो कर सकते हैं यहाँ से। और व्हीकल की थोड़ी बहुत सेटिंग, लाइट किधर जाएगी, फलाना ढिमका, tyre pressure monitor system and all that, उसका हिसाब किताब है इसमें।
सो प्रीटी मच नॉर्मल है सब कुछ, ऐसा कुछ अलग से नहीं है। बाकी ये जो मोड वगैरह है तो जब मैं इसको ऑफ रोड लेके जाऊँगा तो मुझे लग रहा है वहाँ पे जाके ना आप ज़्यादा बेटर देख पाओगे इस चीज़ को कि भाई कैसे काम करते हैं एंड ऑल दैट। बाकी भाई जैसा मैंने बताया कि बहुत लंबी चौड़ी कार है, बिल्कुल ऐसा लगता है बस चला रहे हो आप। तीन रो वाली कार जो है वो मैं पहली बार यहाँ पे ड्राइव कर रहा हूँ, इससे पहले मैंने बहुत ज़्यादा चलाई नहीं है ऐसी, मतलब रखी नहीं है, चलाई तो है। तो ओवरऑल काफ़ी बढ़िया, बट हाँ थोड़ी लेंथ जो है वो नो डाउट की काफ़ी ज़्यादा लंबी है, तो हमारा जो पर्पज़ है उसमें काम आ जाएगी। डिग्गी की बात करें तो भाई जो टिपिकल अपने साइड में आ, खुलने वाला डोर है वो है इसमें, क्योंकि टायर जो है वो डोर के ऊपर ही माउंटेड है। इतनी जगह है भाई इसकी डिग्गी में, बिल्कुल ही मतलब भर भर के ना जगह है। पांच इंसान बैठने के बावजूद पीछे डिग्गी में इतनी जगह है, दुनिया भर का सामान भर लो आप। तो ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछे तो मेरा जो पर्पज़ है उसके हिसाब से बहुत बढ़िया। यहाँ पे अपना भाई जो हवा भरने वाला पंप है वो, सो प्रीटी मच एवरीथिंग है जो कि एक कार में होना चाहिए। आ, ये मैं मॉडिफाई करके ना यहाँ पे कुल्हाड़ी वगैरह टांग लूँगा, जो मैं यहाँ का एक वो आता है इसको खोल के ना कुछ और लग जाता है, तो उसमें फिर यूँ है टूल्स हो गए, अपना जो भी है कैंपिंग वगैरह का सामान वो मैं इसमें टांग लूँगा। बाकी भाई नीचे अपना टो हिच हो गया, ये मैंने बताया ही था हमारे यहाँ पे, जैसे जेट्स की है मेरे पास उसको टो करना है या बाकी कोई भी चीज़ अगर इसके पीछे लगानी है तो वो इस टो हिच में लग जाता है। एक किसी ने मेरे से पूछा था कि पीछे वाला जो प्लग है उसका कंसेप्ट बहुत ज़्यादा न्यू है जो यहाँ पे है उनके लिए, तो वो मैं बता दूं। तो भाई जो भी ये ट्रेलर होते हैं इनमें टेल लाइट और इंडिकेटर होते हैं, तो उसको लगाने के लिए यहाँ पे प्लग देना पड़ता है इनको। तो ये जो प्लग है इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप आती हैं। यूरोप में सात पिन का यूज़ होता है, कनाडा यूएस में तीन पिन का। तो ऐसा रहता है कार को जोड़ो जो ट्रेलर है उसको, जैसे अपने ट्रॉली जोड़ते हैं और उसमें आगे केबल है वो इसमें लगा दो, तो कार का जिधर का भी इंडिकेटर आप दोगे उधर की साइड में मुड़ जाएगी, मतलब उधर की साइड में जो इंडिकेटर है वो आ, इंडिकेट करेगा आपका जो ट्रेलर है उस पर भी। बाकी भैया ऐसे लग रहे हैं इसके जो विंटर टायर्स हैं वो मैंने बताया था ब्रांड न्यू जो टायर्स हैं वो मिल गए। ओवरऑल ऐसा स्टेंस आ रहा है भाई इसका, this is how it is. इसके अलावा तो कुछ ऐसा अलग से है नहीं, तो चलो निकलते हैं अंदर की साइड में। ये लो भाई स्कूल बस दिखा देता हूँ यहाँ पे। हमारे स्कूल बस का रेगुलेशन है भाई, अगर इस तरह से लाइटें जल रही हैं और साइड में स्टॉप साइन निकल गया तो किसी भी साइड से, ना सामने की साइड से ना इधर की साइड से, कोई भी जो कार है वो क्रॉस नहीं करेगी इनको। उधर देखो एक कार अगर आपको दिख रही हो, इतने दूर खड़ी रहती है कार, बिल्कुल भाई इनके आसपास भी नहीं आते होते जब तक बच्चे नहीं चले जाते, और जो साइड में स्टॉप साइन आपको दिख रहा है वो बंद नहीं हो जाता। यहाँ पे रूल बहुत टाइट है भाई बच्चों को लेके, अपने वहाँ तो ऑटो में भर के ना घूमते रहते हैं, एक ऑटो में पच्चीस बच्चे भर रखे हैं। चलो जी that is everything for today. Lock कर देता हूँ कार को। कल से भाई थोड़ा सा मौसम जो है वो शायद स्नो वगैरह पड़नी हमारे शुरू हो, परेशान हो गए हम तो, देखा जाए तो कनाडा में रहते हैं और स्नो जो है वो नहीं पड़ रही हमारे, इससे ज़्यादा तो बताओ क्या ही बुरा होगा अब।
तो देखते हैं, इस हफ्ते स्नो है तो स्नो पड़नी शुरू हो तो उसके बाद भाई थोड़ा सा घूमना, ऑफ रोडिंग करना एंड ऑल दैट शुरू करें। उसके बाद तो मैंने फिरकी बना देनी है जो कार है उसकी। बट अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो में। इसके मॉडिफिकेशन के दो चार आइटम है वो मैंने ऑर्डर कर रखे हैं, तो शायद कल या परसों में आ जाएंगे। फिर इसको धीरे धीरे करके और मॉडिफाई करना शुरू करते हैं। अभी मैं उठा लेता हूँ मेरे ऑफिस की कॉल, नहीं तो इन्होंने खून पी जाना है मेरा। चलो भाई, और कोई डाउट हो किसी भी टाइप का तो मेरे से पूछ लेना, अगली जो वीडियो है वो मैं बना दूंगा। चलो मिलते हैं गाइज आप लोगों से अगली वीडियो में, अभी के लिए टेक केयर।